डियर फ्रेंड्स, आज हम class 9th की बुक BEEHIVE के chapter number 2 THE_SOUND_OF_MUSIC का हिंदी अनुवाद करना सीखेंगे। THE_SOUND_OF_MUSIC मीन्स संगीत की आवाज़ या संगीत की ध्वनि। इस चैप्टर के इस चैप्टर की राइटर Deborah Cowley हैं। थोड़ा चैप्टर के बारे में जान लेते हैं। <clears throat> About the lesson. When very young Evelyn had become profoundly deaf deaf हाँ, डेफ मीन्स बहरी या बधिर हैं। जब बहुत छोटी उम्र में एवलिन पूर्ण रूप से बहरी हो गई थी, प्रोफाउंडली पूर्ण रूप से बहरी हो गई थी। But God gave her back an ability to hear without hearing. किंतु ईश्वर ने, गॉड मीन्स ईश्वर, गेव मीन्स दिया, किंतु ईश्वर ने उसको एक क्षमता दी, एबिलिटी मीन्स सामर्थ्य दी। उसने, ईश्वर ने उसको सुनने की एक क्षमता दी। वो क्या क्षमता थी? विदाउट हियरिंग, बिना सुने हुए ही, अर्थात वह वह बिना सुने हुए ही किसी भी चीज़ को, किसी भी बात को सुन सकती थी। शी कुड नॉट हियर, वह सुन नहीं सकती थी। Yet she could feel better than anyone else, किंतु वह किसी की आवाज़ को बहुत अच्छी तरह से महसूस कर कर सकती थी। देन एनीवन एल्स, किसी और की अपेक्षा वह किसी भी बात को महसूस करके सुन सकती थी। उसमें ये ईश्वर ने उसको गुण दिया था। <clears throat> She becomes interested in music, उसको संगीत में रुचि हो जाती है। And expresses it most beautifully, और इसको बहुत ही सुंदर तरीके से वह एक्सप्रेस करती है, अभिव्यक्त करती है। शी प्रूव्स, वह सिद्ध कर देती है, दैट फिजिकल डिसेबिलिटी, की शारीरिक अक्षमता, डिसेबिलिटी अक्षमता या विकलांगता, की शारीरिक विकलांगता can not be an abstract obstacle to achieving one's goal, की शारीरिक अक्षमता किसी के भी लक्ष्य को प्राप्त करने में बाधा उत्पन्न नहीं कर सकती। डियर फ्रेंड्स, ये चैप्टर एक ऐसी लड़की के बारे में जिसका नाम एवलिन जेनी है और ये बिल्कुल भी सुनने की पावर खो चुकी होती है, लेकिन किसी भी चीज़ को, किसी भी बात को या किसी भी साउंड को ये अपनी बॉडी से, अपने शरीर से महसूस करके सुन सकती है, महसूस कर सकती है, उसको सुन सकती है। ये पाठ का हिंदी अनुवाद शुरू करते हैं। रश आवर क्राउड्स जॉस्टल, अपार भीड़, जस्टल मीन्स धक्का मुक्की कर रही थी, अपार भीड़ धक्का मुक्की कर रही थी for position on the underground train platform, भूमिगत रेलवे प्लेटफॉर्म पर जगह पाने के लिए, भूमिगत रेल के प्लेटफॉर्म पर जगह पाने के लिए अपार भीड़ धक्का मुक्की कर रही थी। पोजीशन मीन्स जगह पाना, स्थिति पाना। ए स्लाइट गर्ल, एक दुबली पतली लड़की, छोटी दुबली पतली लड़की, <clears throat> स्लाइट गर्ल मीन्स छोटी दुबली पतली लड़की, looking younger than her seventeen years, जो अपनी सत्रह साल की उम्र से भी कम लग रही थी, कम दिख रही थी। बाज नर्वस, परेशान थी, येट एक्साइटेड, लेकिन फिर भी क्या थी, उत्साहित थी। As she felt the vibration of the approaching train, जब उसने महसूस किया कंपन पहुँचती हुई रेलगाड़ी का, <clears throat> जब उसने रेलगाड़ी के पहुँचने का कंपन महसूस किया तो वह लड़की बेचैन और उत्साहित, बेचैन होते हुए भी उत्साहित महसूस कर रही थी। <clears throat> It was her first day, ये उसका पहला दिन था। कहाँ पर? At the prestigious Royal Academy of Music in London, London की रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूजिक में ये उसका पहला दिन था, जो कि कैसी कैसी थी वो विख्यात थी, विख्यात royal academy of music London में, मैं लंदन में उसका ये पहला दिन था। एंड डॉन्टिंग एनफ, और बहुत सहमी हुई थी, डॉन्टिंग मीन्स सहमी हुई थी, एनफ काफ़ी, और काफ़ी सहमी हुई थी। For any teenager fresh from a Scottish farm, उन सब टीनेजर से जो स्कॉटिश फार्म से आए थे। टीनेजर मीन्स नाइनटीन या उन्नीस वर्ष तक की एज के एज को हम टीनेजर कहते हैं, अर्थात युव, युवक या युवती। वह युवती जो थी और युवतियों से अधिक क्या कर रही थी, सहमी हुई महसूस कर रही थी। बट दिस एस्पायरिंग म्यूजिक, किंतु इस म्यूजिक की ललक लिए हुए लड़की को, इस म्यूजिक की सीखने की इच्छा लिए हुए जो लड़की थी, इसको फेस्ड ए बिगर चैलेंज, और भी अधिक चुनौतियों का सामना करना पड़ता। देन मोस्ट, और दूसरों से, उस लड़की को दूसरी लड़कियों से और अधिक बड़ी चुनौतियों का सामना करना पड़ता। शी वाज प्रोफाउंडली डेफ, क्योंकि वह पूर्णतः बहरी थी।
Evelyn Glennie loss of hearing had been gradually, gradual. Evelyn ने, एवलिन जेनी ने अपनी सुनने की शक्ति धीरे धीरे खोई थी या उसकी सुनने की शक्ति धीरे धीरे कम हुई थी। हर मदर रिमेम्बर्स, उसकी माता याद करती हैं, नोटिसिंग समथिंग, कुछ ध्यान करते हुए, नोटिसिंग समथिंग वाज रॉन्ग, कुछ ध्यान करते हुए वह क्या करती हैं, याद करती हैं कि कुछ गलत हुआ था। When the eight year old Evelyn was waiting to play the piano, जब आठ वर्ष की एवलिन पियानो बजाने के लिए प्रतीक्षा कर रही थी, तब उन्होंने महसूस किया था कि कुछ इसके साथ गलत हुआ। कैसे महसूस किया था? दे कॉल्ड हर नेम, उन्होंने उसका नाम पुकारा था, उसकी माता ने एवलिन का नाम पुकारा था। And she did not move, और वो नहीं हिली थी या उसने जवाब भी नहीं दिया था। I suddenly realised she hadn't heard, मैंने अचानक महसूस किया था कि वह नहीं सुन सकती, वह नहीं सुन सकती या वह सुनने लायक नहीं है। सेज ईसाबेल ग्लेनी, ईसाबेल ग्लेनी ने कहा था, जो उसकी माता थी। For quite a while Evelyn manage to conceal her growing deafness from friends and teachers. For quite a while, काफ़ी लंबे समय तक एवलिन ने मैनेज किया कॉन्सेल हर ग्रोइंग डेफनेस है, अपनी बढ़ती हुई बधिरता को छुपाने का काफ़ी उसने मैनेज किया, अर्थात वह अपनी बधिरता को छुपाती रही फ्रेंड्स एंड टीचर्स, अपने मित्रों से भी और वह अपने अध्यापकों से भी उस चीज़ को वो बधिरता को छुपाती रही कि वह बहरी है। बट बाय द टाइम, किंतु समय के साथ, she was eleven her marks had deteriorated. किंतु क्या हुआ, जब वह ग्यारह वर्ष की थी, मार्क्स मीन्स लक्षण और डेट्रियोरेटेड मीन्स बुरे हो गए हैं, उसके लक्षण और भी खराब हो गए थे। And her head mistress urged her parents, और उसके और उसकी अध्यापिका ने या मुख्य अध्यापिका ने उसकी माता पिता से विनती की थी to take her to specialist, कि उसको किसी विशेषज्ञ को दिखाएँ। उन्होंने कहा होगा कि आपकी लड़की बैरी है, आप इसको किसी विशेषज्ञ को दिखाइए। इट वाज देन डिस्कवर्ड, तब ये पाया गया, तब ये पाया गया था that her hearing was severely impaired, सिवियरली मीन्स बुरी तरह से, इम्पेयर्ड प्रभावित हो गई है, ख़राब हो गई है, कि उसकी सुनने की शक्ति बुरी तरह से ख़राब हो गई है। As a result of gradual nerve damage, gradual nerve damage, gradual means धीरे धीरे और नर्व मीन्स स्नायु, डैमेज मीन्स क्षति की या हानि, हानि है कि उसको किसका परिणाम थी वो, धीरे धीरे उसके स्नायु हानि का परिणाम थी, जो उसकी सुनने की शक्ति क्या हो गई थी, धीरे धीरे बिल्कुल ख़राब हो गई थी। <clears throat> दे वर एडवाइज्ड, उन्हें सलाह दी गई, उन्हें सलाह दी गई that she should be fitted with hearing aids, कि उसको हियरिंग एड्स लगा देना चाहिए, अर्थात सुनने का यंत्र उसको लगा देना चाहिए। <clears throat> एंड वेंट टू द और and sent to a school for the deaf, deaf means बहरे या बधिर हैं, और उसको बधिरों के स्कूल में भेज देना चाहिए। एवरीथिंग सडनली लुक्ड ब्लैक, सब कुछ अचानक काला दिखने लगा या उसका भविष्य जो है अंधकार में दिखने लगा। But Evelyn was not going to give up, give up means छोड़ना, किंतु लेकिन यहाँ पर इसका यूज हुआ यहाँ पर हारना है, किंतु एवलिन हार मानने वाली नहीं थी। She was determined to lead a normal life, determined means निश्चय कर लिया था, लीड मीन्स बिताने का, नॉर्मल मीन्स सामान्य, उसने सामान्य जीवन बिताने का निर्णय कर लिया था। And pursue her interest in music, pursue means पीछा करना, और उसने अपने संगीत की रुचि में पीछा करने का निर्णय भी कर लिया था। One day she noticed a girl playing xylophone, एक दिन उसने एक लड़की को जाइलोफोन बजाते हुए देखा, प्लेइंग मीन्स बजाते हुए। एंड डिसाइडेड, और निर्णय किया, that she wanted to play it too, कि वह भी इसको बजाना चाहती है। Most of the teachers discouraged her, discouraged means हतोत्साहित किया, उसके बहुत से या अधिकतर टीचरों ने, उसके अध्यापकों ने उसको हतोत्साहित किया। बट परकशनिस्ट रोन फोर्ब्स, किंतु तालवादक, परकशनिस्ट मीन्स तालवादक, किंतु तालवादक रोन फोर्ब्स ने स्पॉटेड हर पोटेंशियल, उसमें संभावनाएँ देखी, स्पॉटेड नोटिस किया देखी, और पोटेंशियल मीन्स संभावना, उनमें संभावना देखी। She began to tuning two large drums to different notes, बिगन मीन्स शुरू किया, ट्यूनिंग ट्यून करना, लार्ज बड़े, ड्रम्स मीन्स ड्रम्स या उन्हें ढोल भी कहते हैं, बजाने वाले होते हैं, और डिफरेंट मीन्स अलग अलग, नोट्स मीन्स स्वरों या धुनों। उसने दो बड़े ड्रमों को अलग अलग स्वरों पर स्वरों पर या फिर धुनों पर ट्यून करना शुरू किया। <clears throat> Don't listen through your ears, अपने कानों से मत सुनो। है ना अजीब बात, अपने कानों से मत सुनो। ही वुड से, उन्होंने कहा, किन्होंने कहा? रॉन फोर्ब्स ने कहा, जो उसके टीचर ने संभावना देखी थी, उन्होंने कहा कि अपने कानों से मत सुनो। वह उन्होंने कहा try to sense it some other way. Sense means अनुभूत या महसूस, इसे किसी और तरीके से या किसी और रास्ते से महसूस करने की कोशिश करो। सेज एवलिन, एवलिन कहती हैं, सडनली आई रियलाइज्ड, अचानक मैंने महसूस किया, I could feel the higher drum from the waist up. I could feel the higher drum, मैं ऊँचे वाले ड्रम को अपनी कमर के ऊपर के भाग से महसूस कर सकती हूँ, कर सकती हूँ। अर्थात जो बॉडी से ऊपर को, सॉरी, जो कमर से ऊपर को बॉडी है, उस भाग से मैं बड़े वाले ड्रम को महसूस कर सकती हूँ। And the lower one from the waist down, और नीचे के ड्रम की आवाज़ को मैं कमर के नीचे के अपने शरीर से महसूस कर सकती हूँ। Forbes repeated the exercise, Forbes ने उस अभ्यास को बार बार कराया। एंड सून एवलिन डिस्कवर्ड, और जल्दी ही एवलिन ने ये पाया, डिस्कवर्ड मीन्स पाया या फिर खोज लिया उसने अपनी बॉडी में। जल्दी ही एवलिन ने ये पाया that she could sense certain notes in different parts of her body. क्या पा लिया उनने कि शी कुड सेंस, वह महसूस कर सकती है सर्टेन नोट्स, उन स्वरों को जो स्वर संगीत के होते हैं, उन स्वरों को वह संगीत महसूस कर सकती है अपने शरीर के विभिन्न भागों से। संगीत के स्वरों को वो अपने शरीर के विभिन्न भागों से महसूस कर सकती है, अर्थात कान ना होते हुए भी वह सुन सकती है। I had learned to open my my mind, मैंने अपने आप को, अपने मस्तिष्क को खोलना सीख लिया, एंड बॉडी, और अपने शरीर को भी खोलना सीख लिया, to sounds and vibration, to sounds and vibration, आवाज़ और कंपन को सुनने के लिए मैंने अपने मस्तिष्क और शरीर को खोलना सीख लिया। The rest was sheer determination, determination and hard work. शेष मेरे दृढ़ निश्चय या पक्के इरादे और कठिन परिश्रम का ही परिणाम था।
She never looked back from that point onward. Never कभी नहीं, लुक्ड मीन्स देखा और बैक मीन्स पीछे, पॉइंट ऑनवर्ड्स आए के स्थान से, उसने उस स्थान से कभी भी पीछे को मुड़कर नहीं देखा। She toured the toured the United Kingdom with a youth orchestra. उन्होंने यूथ आर्केस्ट्रा के साथ यूनाइटेड किंगडम का दौरा किया या भ्रमण किया। टूर मीन्स भ्रमण करना। And by the time she was sixteen, और वो उस समय कितनी थी? सोलह वर्ष की थी। She had decided to make music her life. उन्होंने संगीत को अपना जीवन बनाने का निश्चय कर लिया था। डिसाइडेड मीन निश्चय कर लिया था। उन्होंने संगीत को अपना जीवन बनाने का निश्चय कर लिया था। She auditioned for the Royal Academy of Music. उन्होंने रॉयल एकेडमी ऑफ म्यूजिक के लिए अपना ऑडिशन दिया या फिर परीक्षा दी। And scored one of the highest marks in the history of academy. And scored one of the highest marks, और उन्होंने एक ऊंचा स्थान प्राप्त किया या ऊंचे अंक प्राप्त, ऊंचा अंक प्राप्त किया in the history of the academy. Academy के स्थान, एकेडमी के इतिहास में उन्होंने एक ऊंचा बिंदु प्राप्त किया, एक ऊंचा अंक प्राप्त किया। She gradually moved from orchestra work to solo performance. Solo means एकल या अकेला, परफॉर्मेंस मीन्स प्रदर्शन। उन्होंने धीरे धीरे या फिर वह धीरे धीरे ऑर्केस्ट्रा के कार्य से एकल प्रदर्शन की ओर को मुड़ी। मोड मीन्स मुड़ी, अर्थात वो पहले सबके साथ बजाती थी, लेकिन फिर उन्होंने अकेले बजाने का कार्यक्रम शुरू किया। <clears throat> At the end of her three year course, अपने तीन वर्ष के कोर्स के अंत में, एंड अंत में, अपने तीन वर्ष के कोर्स के अंत में, she had captured most of the top awards. Captured means कब्जा कर लिया था और टॉप मीन्स चोटी के, अवार्ड मीन्स पुरस्कारों, उन्होंने चोटी के पुरस्कारों पर अपना कब्जा जमा लिया था। एंड फॉर ऑल दिस, और इस सब के लिए, Evelyn would not accept any hint of heroic achievement.
एल्विन ने कभी भी स्वीकार नहीं किया कि उसने कोई बड़ी उपलब्धि प्राप्त की है। ये संकेत कभी भी नहीं दिया उन्होंने कि उन्होंने कोई बड़ी उपलब्धि प्राप्त की है, वो अपने काम में ही लगी रही। <clears throat> इफ़ यू वर्क हार्ड, यदि तुम कठिन परिश्रम करते हो, एंड नो, और जानते हो, वेयर यू आर गोइंग, कि तुम कहाँ जा रहे हो, यू विल गेट देयर, तुम वहाँ पहुँच जाओगे। उनका ये सिद्धांत था कि यदि तुम कठिन काम करते हो और तुम्हें पता है कि तुम क्या कर रहे हो तो तुम जरूर ही उस चीज़ को प्राप्त कर लोगे। And she got and she got right to the top, और वह उच्च स्थान पर पहुँची, और वह उच्च स्थान पर पहुँची। कौन से स्थान पर? The world's most sought after multi percussionist, हैं, उस स्थान पर संसार के चोटी के तालवादकों के उस स्थान पर पहुँच गई। ए मास्टरी ऑफ, जो कि इस कार्य में अर्थात तालवादक में बहुत बड़े विशेषज्ञ थे, वे उनके साथ ही उस स्थान पर पहुँच गई। Of some thousand instruments and hectic international schedule, अपने लगभग एक हज़ार वाद्य यंत्रों और संसार में या अंतर्राष्ट्रीय घूमने वाले कार्यक्रम के साथ, मतलब अंतर्राष्ट्रीय उस और देशों में घूमती रही वह और उस स्थान पर पहुँची कि जहाँ की चोटी के तबला सॉरी तालवादक पहुँचते हैं। <clears throat> It is intriguing to watch Evelyn function so effortlessly without hearing. Intriguing means उत्सुकतापूर्ण, उत्सुकतापूर्ण, ये बहुत ही उत्सुकतापूर्ण है। To watch Evelyn function, Evelyn के कार्यक्रम को देखना, इफर्टलेसली विदाउट हियरिंग है, किस प्रयास से, बिना सुने हुए किस प्रयास से वो अपना फंक्शन करती हैं, कार्यक्रम करती हैं, अच्छा अर्थात बजाती हैं अपने यंत्रों को, ये देखना बहुत ही क्या है, उत्सुकतापूर्ण होता है। <clears throat> In our in our two hour discussion, discussion means बातचीत या तर्क वितर्क, हमारे दो घंटे के तर्क वितर्क में, बातचीत करने में, she never missed a word, उन्होंने एक शब्द भी नहीं, उन्होंने एक शब्द भी नहीं जाने दिया, अर्थात उन्होंने एक एक शब्द को ध्यान से सुना। Man man with bushy beards, bushy means घनी और बियर्ड मीन्स दाढ़ी। गिव मी ट्रबल, घनी दाढ़ी के लोग, जिनकी दाढ़ी घनी होती है, वे मुझे क्या करते हैं, ट्रबल करते हैं, परेशान करते हैं। जिनकी घनी दाढ़ी होती है वे मुझे परेशान करते हैं। शी लाफ्ड, वह हंसती। It is not just watching the lips, केवल होठों को देखना ही पर्याप्त नहीं होता है। वॉचिंग मीन्स देखना, केवल होठों को देखना ही पर्याप्त नहीं होता, क्योंकि जो इस तरह के लोग होते हैं वो होठों की भाषा से भी सुनते हैं। इट्स द होल फेस, पूरे चेहरे को देखना होता है, स्पेशली द आइज, और विशेषकर आंखों को देखना, स्पेशली द आइज, विशेषकर आंखों को देखना आवश्यक होता है। She speaks flawlessly, flawlessly means बिना गलती के, विथ ए स्कॉटिश टिल्ट, वह बिना गलती के स्कॉटिश भाषा की झलक लिए हुए बोलती है। माई स्पीच इज क्लियर, मेरी बातचीत स्पष्ट होती है, क्लियर मीन्स साफ होती है, या मेरी फिर वो मेरी बातें क्या होती हैं, स्पष्ट होती हैं। I could hear till I was eleven, मैं जब तक ग्यारह वर्ष की थी तब तक मैं सुन सकती थी। शी सेज, वह कहती हैं, but that does not explain, किंतु वह इसकी व्याख्या नहीं करता, एक्सप्लेन मीन्स व्याख्या करना या समझाना, किंतु वह इसकी व्याख्या नहीं करता, how he managed to learn French and master basic Japanese, कि उन्होंने कैसे सीखी फ्रेंच और प्राथमिक जापानी शिक्षा उन्होंने कैसे प्राप्त की। फिर भी ये इस बात की व्याख्या नहीं करता कि वह ग्यारह वर्ष के बाद ही बहरी हुई थी, बधिर हुई थी। As for music she explains, संगीत के लिए, संगीत के लिए शी एक्सप्लेन्स वह समझाती हैं, या फिर जहाँ तक संगीत की बात है वह समझाती हैं। It pours in through every part, part of my body, यह मेरे शरीर के प्रत्येक भाग में से गुजरता है या मेरे शरीर के प्रत्येक भाग में को जाता है। It tingles in the skin, my cheekbones and even in my hair. Tingles means झंझनाहट पैदा करता है, यह झंझनाहट पैदा करता है मेरी त्वचा में, मेरे गालों की हड्डियों में, and even in my hair, और यहाँ तक कि मेरे बालों में भी ये झंझनाहट पैदा करता है। When she plays the xylophone, जब वह जाइलोफोन बजाती हैं, she, she can sense the sound passing up the stick into her finger tips. Finger tips, उंगलियों की, उंगलियों का अगला सिरा बिल्कुल। <clears throat> शी कैन सेंस, वह महसूस कर सकती हैं या वह अनुभूत कर सकती हैं, द साउंड पासिंग, उस आवाज़ को भी जो बजाने की छड़ी से होती हुई उनकी उंगली के अगले सिरे में पहुंचती है। By leaning against the drum, leaning means झुके हुए, ड्रम के ऊपर झुके हुए, she can feel the Resonance flowing into her body. Resonance means गूंज या गुंजन। एंड ड्रम को झुकते हुए बजाते हुए वह अपने शरीर में ड्रम की गूंज को बहता हुआ महसूस कर सकती हैं। ऑन ए वुडन प्लेटफॉर्म, एक लकड़ी के प्लेटफॉर्म पर जहाँ पर चलते हैं, शी रिमूव्स हर शूज, वह अपने जूतों को उतार देती हैं, so that the vibration pass through her bare feet and up her legs. So that जिससे कि एंड द वाइब्रेशन पास, जो कंपन है वो गुजर सके, हर वेयर फीट उनके नंगे पैरों से, एंड अप हर लेग्स और उनकी टांगों तक में। एक लकड़ी के प्लेटफॉर्म पर वह चलती हैं तो अपने जूतों को उतार देती हैं जिससे कि <clears throat> कंपन को, कंपन गुजर सके उनके नंगे पैरों में से और फिर उनकी ऊपर टांगों में से। नॉट सरप्राइजिंगली, इसमें कोई आश्चर्य नहीं है। Evelyn delights her audience, audience means श्रोता, डिलाइट्स मीन्स आनंदित कर, आनंदित करती थी या प्रसन्न करती थी। एवलिन अपने श्रोताओं को प्रसन्न करती थी या आनंदित करती थी। इन 1991, 1991 में she was presented with the Royal Philharmonic Society's prestigious soloist of the year award. 1991 में शी वाज प्रेजेंटेड, उनको दिया गया था, with the Royal Philharmonic Society prestigious soloist, हैं, प्रसिद्ध फिलहार्मोनिक सोसाइटी का विख्यात अवार्ड उन्हें दिया गया था जो कि उनको एकल वादन के रूप में मिला था। Says master percussionist, master means कुशल, परकशनिस्ट तालवादक जेम्स विलेट्स, सेज आ कुशल तबला वादक, सॉरी ताल वादक जेम्स विलेट्स कहते हैं, God may have taken her hearing, ईश्वर ने उनकी सुनने की शक्ति ले ली है, टेकन मीन्स ले ली है, but he has given her back something extraordinary, extraordinary means असाधारण, किंतु उन्होंने उसको वापस कुछ असाधारण भी दिया है। व्हाट वी हियर, हम जो भी सुनते हैं, शी फील्स, वह उसको महसूस कर लेती है या उसको अभिभूत कर लेती है। Far more deeply than any of us, उससे भी अधिक गहराई से जितना हम करते हैं। जो हम सुनते हैं वो और अधिक गहराई से, हमसे भी अधिक गहराई से उसको महसूस कर लेती है। दैट इज वाई, क्योंकि she expresses music so beautifully, इसी प्रकार या इसी कारण से वह संगीत को इतनी सुंदरता से व्यक्त करती है। एक्सप्रेसेस मीन्स व्यक्त करती है। एवलिन कन्फेसेस, कन्फेसेस मीन्स स्वीकार करती हैं। एवलिन स्वीकार करती है that she is something of a workaholic. Workaholic means काम में लगे रहने वाली हैं, कि वह हमेशा काम में लगे रहने वाली है या वह हमेशा काम में लगी रहती है। I have just got to work, मुझे हमेशा काम चाहिए। And often harder than classical musician, यहाँ तक कि जो शास्त्रीय संगीतकार होते हैं मुझे उनसे भी अधिक कठिन काम हर वक्त ही हर हमेशा चाहिए। But the rewards are enormous. Enormous means विशाल या बड़े, किंतु पुरस्कार बड़े हैं। Apart from the regular concert, apart अलग रहने दो, रेगुलर मीन्स नियमित और कंसर्ट संगीत प्रदर्शन, संगीत नियमित संगीत प्रदर्शनों को तो अलग रहने दो। Elwin also gives free concert in prisons and hospitals. Elwin ने बंदी गृहों में और अस्पतालों में भी अपने मुफ्त संगीत कार्यक्रम पेश किए हैं। She also gives high priority to classes for young musician. Priority means प्राथमिकता, उन्होंने प्राथमिकता भी दी है टू क्लासेस कक्षाओं को फॉर यंग म्यूजिशियंस, जो कि युवा संगीतकारों के लिए कक्षाएं चलती हैं, उनको भी उन्होंने प्राथमिकता दी है। Ann Richlin of the Beethoven Fund for Deaf Children says, Ann Richlin जो हैं वो बीथोवन फंड की हैं, जो कि डीफ चिल्ड्रन के लिए हैं, अर्थात बहरे बच्चों के लिए हैं। वह कहती हैं she is a shining inspiration for deaf children, वह बधिर बच्चों के लिए एक चमकती हुई प्रेरणा है, वह बहरे बच्चों के लिए एक चमकती हुई प्रेरणा है। They see that there is nowhere that they can not go. They see, वे देखते हैं, दैट देयर इज नोवेयर, कि जब अब जहाँ पर वह है, वे देखते हैं कि अब जहाँ पर वह है, दैट दे कैन नॉट गो, कि वहाँ अब कोई नहीं जा सकता। <clears throat> Evelyn Glennie has already accomplished more than most people twice her age. Already पहले ही एकम्पलिश्ड उपलब्धियाँ प्राप्त कर चुकी हैं, वह पहले ही उपलब्धियाँ प्राप्त कर चुकी हैं, more than most people twice her age, अपनी उम्र के दुगने लोगों से भी, दुगनों से भी अधिक उम्र के लोगों के बराबर वह पहले ही उपलब्धियाँ प्राप्त कर चुकी हैं। She has brought per percussion to the front of the orchestra. She has brought percussion, वह तालवादक को या फिर तालवादन को ऑर्केस्ट्रा के सामने लाई हैं या ऑर्केस्ट्रा के आगे लाई हैं। एंड डेमोन्स्ट्रेटेड, और उन्होंने ये प्रदर्शित कर दिया है, that it can be very moving, कि यह बहुत ही दिल को छूने वाला हो सकता है। मूविंग मीन्स चलने वाला होता है, लेकिन यहाँ पर दिल को छू देने वाला या मर्म स्पर्शी हो सकता है। She has given inspiration to those, वह उनको प्रेरणा दे चुकी हैं, किनको? हु आर हैंडीकैप्ड, जो कि हैंडीकैप्ड हैं। हैंडीकैप्ड मीन्स विकलांग हैं, जो कि विकलांग हैं। People who look to her, जो लोग उनको देखते हैं, एंड से, और कहते हैं, if she can do it, यदि वह इसको कर सकती है, आई कैन, मैं भी कर सकता हूँ। जो विकलांग लोग ये सोचते हैं कि हम कुछ नहीं कर सकते, तो उसको देखते हैं तो उससे क्या मिलती है, उससे उन्हें प्रेरणा मिलती है कि जब वह विकलांग होकर या फिर बहरी होकर ऐसा कर सकती है तो हम ऐसा क्यों नहीं कर सकते। एंड नॉट द लीस्ट, और ये भी कम नहीं है, द लीस्ट कम, और ये भी कम नहीं है। She has given enormous pleasure to millions. Enormous means बहुत, प्लेजर मीन्स आनंद और मिलियंस मीन्स लाखों, और उसने या उन्होंने लाखों लोगों को आनंदित भी किया है। डियर स्टूडेंट्स, ये चैप्टर दो भागों में है। इससे अगला भाग हम अगले भाग में पढ़ेंगे और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।